हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं अध्यारी रुष्टा इसे रेलाव प्राइब करें और बाइब भी और करें और ख्राइब काला प्रेकर करें दो सब ठीक है ना कोई गड़ पड़ नहीं हुआ ना हमारे रहते बच्चे चुचा भी ने कर सकते वो दोनों चुप चाप है अच्छा ये बताओ सुनिल भाई तुम्हें मना किया था ना इनके सामने एक दूसरे को नाम से बत पकार ना गल्ती हो गई ना चाल माप कर देना चाल उनका फोन आया नहीं आया काम पूरा होने तक हमें इंतिसार करना पड़ेगा फिर देखते हैं क्या करना है क्या हुआ सुनिल काम का क्या हुआ नहीं अभी तक तो नहीं आया है कि एक मिनिट लगते हो लोग आ गये अब किसी भी वक्त एक काम हो जाएगा बहुत अच्छे जैसा होगा फिर मुझे बताना ओके अब काम बहुत जल्द हो जाएगा सही है रोना मत अच्छी हम लोग उन बच्चों को रवाना कर देंगे और हम फिरी हो जाएंगे ऐसे कैसे रवाना कर देंगे दोनों नाम सुन चुके हैं मेरा दोनों को खत्म करना पड़ेगा अब कर दोनों कर दोनों कर दोना कर दोना हाएंग दिखने रहे, कहां कही है तोनों, रुको में देखता हूँ उतर हैं, दिखाई नहीं दे रहे, लगता है भाग कहें, चलो देखता हूँ बाइया, बाइया मुझे चलाने जा रहे हैं बाग बस थोड़ा सोरा है बाइया, बोधेर, बोर है बच्चे अए रोको चलो बगाए बाग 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 अधी धी धी, अधी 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 उटो बाग, यह मुझे भाग आधी अधी बोल तेरा भाई कहा है मुझे नहीं पता मैं पूछ रहा हूं बता बोल नहीं तो मार दूँगा तुझे बोल अरे डमरू गंदेख देखते हो यह आ पर अरे मिल गया मिल गया मिल गया अरे कदे मैं हूं चोड़ गंदेख गंडूड डूड़ता हो इधर इधर दिखाओ यह रहा कर अधर लगता है बच्चे भाग गए चलो टूड़ते हैं बचके जाने ने हीए वो पच्चा चलो थैंक गॉड तुमने टायर शेंज कर दिया वन्ना पूरी राथ हमें हाइवे पर ही गुजारने पड़ती आजाओ दीती आरबसे आरबसे आरबसे, संबा ए अधिति वो देख फोन में मम्मी को कॉल करता हूँ संबल के अधिति आजाओ सरी तुम बेठो इधर मुम्मी फोन नियु था रहे है हालो, हालो, से अरी अरे दिखता नहीं तुझे अरे भाई लोग मैं कबसे देख रहा हूं तुम लोग यहाँ वा देख रहे हों क्या गड़बड करने जा रहे हो क्या अरे नहीं बस हम लोग ऐसे अच्छी जागा देख रहे बैठने के लिए मेरको कोई गड़बड नहीं चाहिए हां अरे भाई साब गुस्सा क्यों कर रहा हूं हम लोग बैठ जाते आराम से ना इधर जागा है ठीक है ठीक है जाए अरे यार बच्चा दिखाई नहीं दे रहा अभी तो यही ख़़ा था यहीं कहीं होगा नमस्ते एसीपी सहब आज यहां खाना खाने आये थे ने ने कुछ खाने के लिए नहीं आये अम लोग तुमारे यहां से दो बच्चों ने हमें फोन किया था मदद मांग रहे थे क्यों दोनों बच्चों को देखा तुमने कहां पर है वो दो बच्चे हां देखा तो था मुझे लगा फैमिली वालों के साथ में है वहां लेकिन अभी वहां नहीं है सर हो सकता है कई छुप गए हूँ हाँ हो सकता है काम करते है ढूंड थे बुच्छों हाँ वेल जा रोहन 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 अधिती रोहन रोहन कहां गई यह बच्छ रोहन देखो में डाम लोग CID से हैं तुमने फून किया था ना में रोहन एडिती है कष़Frank संबाइक एot आज हूच बच्छों एल रह। हाच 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 эксперोब तो हाच hockey हाच क्या हुआ बताओ वो गंदे अंकल हमको मार देंगे देखो बेटा अब तुम्हें कोई कुछ नहीं करेगा हम घबराओ मत हम लोग है ना यह क्या हुआ मोच आ गई है हाँ पुर्वी आओ ले जाओ इसे पर ये बच्चे हमारी कार में कैसे अंकल अंटी सॉरी हम दोनों वो गंदे अंकल से बच्च कर आपके गाड़ों में छुप गए थे अच्छा बेटा जो दो गुंडे तुम्हारे पीछे पड़े थे क्या वो अभी भी यहीं पर है नई सर चलो कोई बात में अरे बच्चों के लिए दूद लेख रहा हो बिस्किट्स बिलाओ चलो लाओ पेटा ग्लास मुझे दे थेंक यू थेंक यू अंकल अच्छा लगा अच्छा लगा में बिस्किट खाऊगी कोई बात अच्छा बच्चों बता पहले से बता हो क्या हुआ हां तीन दिन पहले हमें स्कूल में से बगा के लेके गई थे और जंगल में एक बंद कर में बांथ कर रखा था अच्छे बिटा जंगल में जहां को बांथ के रखा गया था वो घर कहां पे है आपको कुछ बता है नहीं याद नहीं है चलो कोई बात में अच्छे बात बता बेटा क्या उन कंदे लोगों ने तुमारे घर पर फोन वोन किया था बात की उन्होंने तुमारे मम्मी के साथ पापा के साथ पापा नहीं है सिर्फ मम्मी है पापा गोड के साथ रहते हैं सिर आपको फोन लगाने से पहले मैंने मम्मी को फोन लगाय था फिर लेकिन मम्मी पोन नहीं उठा रही है तुम्हारे मम्मी को फोन हमें दो हम ट्राय करेंगे 1-4-6-888-1-7 अच्छा कोई बात नहीं सुर्फोन तो बज़रा है लेकिन फोन उठाने रही है वह सुचिंग है न बड़ी अजीब बात एक माँ जिसके दो बच्चे किडनाप हुए है वो ममी हमें कॉन्टेक्ट तक ने कर दी फोन पर भी अवेलेबल ले यह कैसे हो सकता है गड़बड है कुछ न कुछ तो गड़बड जरूर है काम करो अभी जुद को फोन करो उसे नंबर दो और उसे को को ट्रैक करें जल्दी सर्थ एसी प्यांकर अबटा मुझसे गल्ती हुई थी गल्ती कैसी गल्ती बिटा अंकल मैंने ना वाटर अंकल के टिप में से एक क्रोपा लिया था क्यों मुझे कॉल करना था हमको फोन करना था कोई बात नहीं बादूर हो तुम सर्थ रोहन के ममी के फोन की लोकेशन उतन के किसी रिसोट में बता रही है सर्थ और अभीजी सर्भी वही आने वाले है अच्छा उतन पुलीस यहां सर्थ यहां पर एक मर्डर होगया किसलिए पुलीस वाले यहां पर एक टाम करो बच्चों को गाड़ी से बाहर आने मनते ना ध्यान दखने को को कॉंस्टेबल को आये बच्चों की मा रुपाली उसका फोन यहीं पर लोकेट हुआ है इंस्पेकर साब का कहना है कि लाश एक और अउरत की लाश है तो कहीं है लाश इडिन्टिफाइ हुए है? जी यहां सर उसका नाम कारा है कारा है? जी यहां सर सर वो लोग जो खड़े हैं कारा उनी के गुरूप से है एक्षिली उन लोगों ने है कारा के बाड़ी को पली बार देखा था यह बच्छे अगर भार जाना चाहते हैं तो आप इनके साथ जाना ठीके और कोई भी इनसे मिलने आएगा तो आप आम इंक कॉंटाक की जाए यह बिल्टी के लोग और यह कारा की बाड़ी का है तो उपर वाले फ्लोर पर एक काम करो अभी जेते तुम उपर जाके वो आए ना कर लो मैं यह कुछ ताच करता हूं यह सर तो आप लोग कारा के साथ थे यह सर उसे आप सरमे विक्रम और यह मेरी वाइव सूजी सर में अंगाद और यह मेरी वाइव अंबेका और यह मेरी हजबन योगेंदर मैशालीनी आपके हाथ पर क्या है खुन कैसा सर वो कारा की बॉड़ी पलड़ते वक्त हाथ पे खुन लग गया था चाहा सर बॉड़ी में यहाँ पर तीन छेट जैसे किसी ने गुली माई ना सरा हुन बॉड़न में बॉड़ा है बॉड़ी के और इजनली कैसे पड़ी दी बॉड़ी पेट के वल यहां गिरी वी पेट के माल कि शेर के दर था इसी तरह जी सर को भी एक यहां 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 कि अ पांच फिट से गोली चला दे थे तिलाब कर ने खुरी के लिए दरोजा कोला तो फिर इसका क्या है सर एक और बाइख सर यह कारा का रूप नहीं है रूपाली का रह जो है कारा का खुन रूपाली के कमरे में हुआ है कोनी मारना किस कोछादाता à? कारा को या रूपली को? लेकिन सर, बिलिआ के विल्만 कारा के अकेली क्रके एकेल की या कर झाए? सर अज रूपली का बर्द्य था इसलिए उसको सप्रामыш के लिए कारा उसका रूम सजा रही थी तरह अप लोग जनती कैसा? सर, हम लोग एक ही कंपनी में काम करते हैं, लेके नलग लग शेरों से हैं, तरसल आज हमवारी कंपनी ने एक वर्क्शॉप यहां और्गनेस करी थी, तब ही हम मिल रहे हैं, इसके पहले हम लोग एक दुसरे को जानते तक नहीं थे सर, चाह, इसी यह आइडिया किसका था, कारा गई था, कारा रुपाली के कमरे को सजा रही थी, जब खूनी यहां आया और उसने कारा पर गोली चला थी, यह सवाल अभी भी परिशान कर रहा है, दर्वाजा ऐसे क्यों टूटा है, खूनी आया, उसने दर्वाजा तोड़ा, दर्वाजा बंधा, और जब यह सब तो कारा के दोस्त काहाँ थे, कारा ने कहाँ कि रूम डेकरोटोने में टाइम लगेगा, इसलिए हम मार्केट चे लेगए, हाँ सर, हमने प्लान किया था कि दश बचे तक वापस आजाएंगे, और जब वापस आये तो बिक्रम ने कारा को काल किया था, ताकि वो तयार रहे अज बचाएंगे, मैं आज रहे बहुत एंजॉइ कि अशा ही बता हुआ है, बहुत मजा है, बन तो करता ही हमारे सारे फंक्षन, सारे प्रोग्राम्स डेली यही पर हुआ करे आज तो हम रुपाली के आज की कॉफी पेएंगे ना, क्योंकि वह बहुत यामी कॉफी बनाती अज रुपाली आज क्या हुआ, रुक्यों गई? कुछ नहीं, तुम लग एक काम करो ना, तुम लग रूम में जाओ, मैं आती हूँ और अर अर यहाबी लो यही रुपाली? लो, प्लैन तो फेल हो गया इत्सों के, हम लोग चलते हैं, वो आएगी, शर्प्राइज हो जाएगी यहाँ, लेख लिए दरवाजा खुल नहीं रहा है शैए दंदा से बन रहा है वह अंदर से लोग क्यों करेगी भला? कारा! कारा, दरवाजा खोलो कहीं उसे कुछ हो तो नहीं क्या विक्रम इलीज, तुम ट्राय करना कारा? कारा? यह, रुपाली क्यों नहीं है तुमारे साथ? कारी वो? नहीं पता सर्व लेकिन सर्व तबसे वो वापस नहीं आई है सर्व कहीं यह रुपाली इन वाल्ट तो नहीं मडर में वो सकता है वाजमें इदर एक बात बताओ क्या तुमने रुपाली को यहां रिसोर्ट से बाहर जाते हुए देखा रिसोर्ट में आने के बात में कोई भी गेस बाहर नहीं गया सर् ठीक है जाओ तुम कोई भी गेस्ट रिसोर्ट से बाहर नहीं गया इसका एक यह मतलब है कि रुपाली अभी भी इसी रिसोर्ट में है इस रिसोर्ट का कोना कोना चान मरो ढूंडो रुपाली को निकल चिल करो सर्, हमने इस रिसोर्ट का हर कमरा और हर कॉरिडोर चेक कर लिया है रुपाली कई मिली नी रही है देख थे, एक कमरा बाकी है यह है न? जी है सर् सर्, गैज दर्वादा महीं कोल रहा है शाहिद कही गए होंगी सर्, यह रूम मिश्टर संदीप ने तीन दिन के लिए लिया था काउंटर प्रकी नहीं है इसका मदर भी उंदर ही होंगे मास्टर की सिकोलो ओके हाँ ओ माई गॉड यह तो रुपाली मैम है जमन्ती देखो सरा सर मर चुकी है माई गॉड रोवन रादity की माह रुपाली जिस पोजेशन पर बड़ी यह गोली लगी है म् हुनी ने यहां से गोली चलाई होगी ऐसे यह तो बढ़ी अजीब अजीब पोजेशने गोलीचलाने की वह हुनी ने यहां कमर के नीचे कि बंदों के गोली चलाई हो भी क्या है जादा तर तो लोग सीने के सीट से गोली चलाते हैं और खुनी ने यान लीचे कमर के पास रखके गोली चलाई है ऐसा किया हुँ देख मैं ठेख मैं जाओ पकड़ना है से पुरुवी ट्वीजर दो ट्वीजर लगता ये ने वो जाओ ती गोली लोग अच्छला ये किस किसम के गनी उसकी एक होने के? सर एक और चीज़ अगर खुनी कमरे में आया और का खुन करकर चला गया तो फिर ये दर्वाजे अंदर से किसे बन था? चिटकली किसने लगे? क्योंकि चिटकली अंदर से लगी थी इसलिए कारा के दोस्तों को दर्वाजा तोड कर अंदर आना पड़ा कमरे से बाहर निकलने कर दूसरा कोई रास्ता भी नहीं है और यहां पर जितनी खुड़किया है वो भी अंदर से बंद है खुन होआ कैसे? बड़ी उल्जवी पहली है यह सिर्फ यही उल्ज़न नहीं है विजित किसी ने रुपाली को भी मार दिया और वो भी तीर से सर पहले रुपाली के बच्चे किड़ने पून रुपाली की लाश जिस कम्रे से मिली है संदीप उसका नाम भी नकली है और आईडी नकली है यह संदीप की फोटो देखिए इसकी दाडी और मुचे बड़ी अजीब लग दी आफेडी दाडी मुचे दो अजीब है पर इसका चेहरा भी अजीब है मेरा मतलब यह अपना चेहरा चुपानी की कुषिश कर रा है शेवंती इस कम्रे के बार कर CCTV फोटेज दिकाओ मुझे यह स्थ इस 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 सब कारा के अलावा तो यहां कोई आया भी नहीं यह संदीब भी नहीं सब फिर कारा का खून किस ने किया कारा का खून किस ने किया कारा का खून किस ने किया संदीब के कम्रे का पुटेज देखते है संदीब के कम्रे का पुटेज देखते है इस इस कर दो किसी ने केमरे पे सीमेंट लगा है कोई तो है जो चाहता है उसका मोमेंट सीमेंट के पीछे चुप जाए तो सर लगता है कि ये काम इस संदीब का ही है पता लगाई लेंगे कौन चुपा था सिमेंट के पीछे सर जिसने भी सीसी टीवी कैमरा पे सिमेंट लगाया है वो नहीं चाहता था कोई उसे देखे यह देखो यहां पर ना कोई सीरी है ना कुछ शिर्फ यह पाइप इसका मतलब है यह खूनी इस पाइप से उपर चड़कर आया खेड के खूली और सीसी टीवी कैमरा के पीछे से सिमेंट लगातिया यही एक रास्ता है निखिल सॉम पाइप से नीचे उतरोगे यह सॉम गड़ चलो उतर जाओ देखो जरूर कोई न कोई सुरांग मिलगा नीचे आराम से आराम से आराम से आराम से निखिल संबाल के आराम घटराय है तर जाराम था कुछ मिला है क्या मिला है कॉटन सेंथेटी कॉटन सार सिंथेटी गरुई सर यह क्या हो रहा है यहां पर यह होटल ही यह सरकस है वो तो पता लगा हैं लेंगे बरड़ी इस ओड़िल में दो दो खोन होएं कुनी पाइप से चट एकर खीड़की से अंदर आता है सी सी टीवी कैमेरा पर सिमेंट लगाता है और दो खोन करके भाग जाता है कौन हो सब्ता है यह कुनी कौन इस होटल का ब्ल्यूपरिंट मुआ हो सर यह दोनों खोन तो पहली बन गए पहले कारा का खोन हुआ उसके कमरे में तारो तरफ से कमरा बनता यही नहीं पता चल्ला है कुनी अंदर आया कैसे और अब यह रुपाली के तीर की पहली सर वो आक्री कौल जो रुपाली को आया था शायद उसी कौल ने उसे संदीप के कबरे तक पहुचा जहां वो मारी गए अब जीब दर सोचो मान दिया कि संदीप ने कून किया है पर संदीप उस CCTV कैमेरा पर सिमेंट क्यों लगाएगा जबकि उसने अपने चेरा ही बदल दिया था दाड़ी मुचे लगाए थी भेज बदल दिया था बात तो सही है से चेरा बदल दिया तो सिमेंट लगाए या ना लगाए क्या फरक पड़ता है अभजीत बथा ये संदीप अपने आपको नहीं कुछ और चुपाना चाहता था क्या क्या चुपाना चाहता था वो कुछ तो है जो हमारी नजरों से चूट गया इस कमरे में एक एक इंच जान मारो कमरे का कुछ कि आएति नरे चुपाने एंच एक एंच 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 एलरिगी एंच एंच एंचüs एंच we got क्योंक, zemme इस कमरे में कहीं तो समेंट का इस्तमाल हुआ है सर हाँ के दे के सर यहाँ पर दो छेदे कि लों से मैंने लगते हैं सर यहाँ पर भी दो होल अरे सर यहाँ पर भी दो छेदे हम इस चारो तरफ कमरा में है के लिए क्यों लगाएगी कर दो कर दो प्रूश कर दो है कर दो कर दो इसक्वाँ पर भी दो कर दो कर दो कर दो तो ऐसे चलाया गया था वो तीर मतलब जिस वक्त खून हुआ उस वक्त संदीप कमरे में था ही थी यह गमरा इसे किराया पे लिया गया कि रुपाली का खून उसी समय किया जाए जब कारा का खून हो रहा था इसमतलब CCTV कामरे पे सिमेंट इसली लगाया गया था ताकि रुपाली की खून के बाद खूनी यहां पर आये इस सारा समान निकाले और और किसी को पता ना चले करेक्ट काफी दिमाग लगाया खोनी ने चलो गुपाली का कुन कैसे हुआ ये तो पता चल गया हैक अब हमें ये पता करना है कि कारा का कैसे हुआ और किसने के है? जानते बॉस कारा की मौत यह जो छर्रे है न तुम छर्रों के वज़े सोई यार सारूं के यह छर्रे हमी भी पता है ऐसा ही छर्रा अभीजित को मिला उस कमरे में सब्जे कुई नही बात बता नही बात हो नही बात तारीका, इल्टों को नही बात बता है? यह देखे साथ नही बात यह है कि इसके बॉड़ी पे यहां कुछ मिला है और यह गोली नही है आए तो फिर यह शरीव में गोसा कैसे? एं मोखिली की स्टेंलेट से स्टील अबास यही बुड़ने मलता में बिसाल हुए लोगए सरीए, इसकी बड़ी में और कहां से? बात तो यह है सर रियार जहां से छर्य भोड़ी वहीं से लिए जहां से छर्य आये थे लहीं से फिर तो वापस जाना ही पड़ेगा कम्रे में मेटल का पीस पॉड़ी में वही से आया है जहां से छर्रे आया है और इस कम्रे में जो मेटल का समानता वो तो हम साथ लेकर यहा है तो यह लोग और यह जिखिन है ठीक है इन सब चीज़ों को दुबारा से दर्वाजे पर लगाते हैं तो यह तो फिट नहीं हो रहा है तो दूसा देना को देना को देना यह फुराना है और यह मैं यह चक्कर यह तो बार का है हम यह इसले नहीं बैट रहा है क्योंकि यह नॉब बदल दिया गया बदल दिया लेकिन सर कोई ऐसा करेगा क्यों जो और इजनल नॉब था ना वो है इस पजल का मिसिंग पीस तो सिफ नॉब नहीं था वो गन थी गन अजब सरी सर नॉब का इस्तमाल गन के तरी के से किया गया करेक्ट कारा को यहां पेट पे गोली लगी थे कुर्वी एकमन अगर वो नॉब वाली गन यहां पे लगाई जाए तो उसकी हाइट के हिसाफ से कारा के पेट में जो चर्रे और मेटल के पीस गया था वो इसी गन से गया था सरी एकम तो वही कर सकता है जो इस कमरे में आता जाता हो यह फ्री यहां रहता हो है तो यह रॉपाली का कमरा और रॉपाली के बच्चे किटनैप हुए थे तो कहीं खुणी ने उसे जबरदस्ती ही काम करवा लिया और फिर रॉपाली का मो बन करते है उसका खुण करके असर लेकिन यह नॉप से बनाई हुए गन यह दो में कहीं मिले नहीं वो खुणी के पास है कारा का खुण होने के बाद फुनी यह वापस आया वो नॉपाली गन लेके चला गया और यहां पर यह नया नॉप्रिट कर गया इस ग्रॉप में से रॉपाली का खुण हुआ और कारा का कुछ तो ठीक नहीं है इस ग्रॉप के अंदर है तो यह किसी ग्रॉप वाले काई काम जो आसानी से पाइप के सारे उपर नीचे आ जा सकता हो चला सब की कुंडली निकालो क्या हो नहीं यहां पर और हमें क्यों बलाया गया है अरो मुझे क्या पता है यहर क्या मुझे भी नहीं पता है यह कि तुम्हें भी यह बलाया गया तुम्हें भी यह बलाया गया है अरे मुझे भी नहीं पता थाया अरे तुम लोग को भी यह बलाया गया है हाँ और अंगत नहीं आया अकर अकर हो क्या रहा है आपर आपने। विक्रम! दरवाजा.. एकोई खोलो! कीचर कसे से बांज़ के! विक्रम फाच गरो… कॉट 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 जारहे है… गोली कॉट जाला रही है? जे गोली क कए से अरही है?! ये कॉट चुलारहे है… क्यों पांज़ कॉन चला रहा हैं? सुजी येस कोई इस गण को कंट्रोल कर रहा था और तुम लोग तुमनों मेरा मेरा नाम ले रहते हैं देखा देखा विक्राम कौन कर रहा है ये से योगी आप सिर्फ हम दो नहीं बचा तुम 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 चिता मत करो मैं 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 तुम यहां से बाह निकलो चलो खिड़की लेकिन वो तुम बहुत चोटी है तुम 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 आज़ा कैसे निकलोगी अज़ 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 ग्वा आज़ क्यू अज़ अज़ यह अज़ मेरे के नौप मेरे को कैसे पता चला, मैंने तो पूफ से चैन बनाया था तुम्हारा प्लान तो बिगार दिया, रुपाली के उन दो बच्चों ने वो बच्चे तुम्हारे गुंडों के हाथों से जूट कर हमारे पास आ गए हमने सारी बातों को मिला के देखा तो पता चला कि कारा और उपाली के मौत में आप में से किसी का हाथ है सबका बैग्राउंड चेक किया गया तो एक बात सामने आ गई कि आप बहुत बड़ी जिम्नास्ट है पिरमें पाइप में पसी मिली रूई सिंसेटिक रूई जो खास किसब के बॉड़ी सुट में समाल होती है अब बस हमें सिर्फ इतना करना था कि जाल बुना जाया जिसमें आपको पसाया जाया जिसे आपका जिम्नास्टिक का हुनर और वो फैट सूट दुनिया के सामने आजाया अब बहुत हो गया बहुत बता दिया आमने तुमको अबनी काहानी सुनाओ और वो भी सची काहानी है कंपनी किसी एक को युके ब्रांच का सीउ बनाने वाली इसके साथ मिलती बड़ी गाड़ी घर और पैसा मुझे बजपन से विदेश जाने का शौक था और वो भी जाने का पूरा हदार भी था पर रास्ते में आरे थी वो रुपाली और कारा कारा को मारने के लिए तुमने रुपाली का इस्ताब किया रुपाली को उस कमरे में बुलाया जो कमरा तुमने संदीप के नाम पर बुख करके रखा था कारा को मारने के बाद तुमने फिर रुपाली को वहां मार दिया तीर चला कर जो तुमने पहले सी वहां फिट करके रखा था और इन सब में तुमने अपने पती को भी जबर्दस्ति शामिल किया लेकिन युगेंदर सजा तो तुमें भी मिलेगी रुपाली के मरने के बाद तुम फिर से उस कमरे में गई रुपाली के मर्डु का सारा एविडेंस और उसका फोन तुमने वहां से हटा दिया और यह सब तुमने किया हमारे रिसॉर्ट पहुंचने से पहले सब अच्चे से हो जाता अगर दूब बबखू बच्चे ना थे और आप लोग को ना बुलाते पच्चे तो अब हमारे पास यह रहेंगे शाली नी उनका ख्याल हम रखेंगे लेजिन तुम विदेश जाकर रहना चाहते थी ना तो क्या कर अब तो तो तुमें स्वदेश में रहना पड़ेगा वो भी जेल की सलाकों के पीछे सड़ना पड़ेगा तो दो खून की यह तुमें पासी की सजा तो हो करी रहेंगे तुमें